है Гजा है यूपीएसी के सिलेष और उसकी क्या स्क्रेटिजी होगी उसको लेकर हम आपके पास आए अब किसलेष और उसकी विहू रचना होनी चाहिए उस टाफिक को लेके आपके सामने आज उपस्थित हुए है और आपके questions आना शुरू हो गया है गुड अप्र नून ओल अफ यू सो पहले हम syllabus की चर्चा करेंगे कि UPSC की syllabus क्या होती है क्योंकि जब तक आप syllabus नहीं समझेंगे तब तक कोई भी एक्जाम को तयारी करना आपके लिए मुश्किल होगा और आप तयारी नहीं कर सकते हैं तो पहले syllabus को समझते हैं बहुत ही सरल language में सरल तरीके से में आपको बताऊंगा कि syllabus को कितने आसानी से समझना है क्योंकि समान तोर पे जो आप syllabus डाउनलोड करके समझने की कोसिस करते हैं तो आपको दिक्कत होती है तो हम पूरी syllabus को तीन भागों में देखेंगे क्योंकि परिक्षा जो है वो तीन चरणों में होती है पहले चरण को प्रारामभीक परिक्षा PILIMS काते हैं दूसरे चरण को मुख परिक्षा मेंस काते हैं तिसरे चरण को सक्षतकार यानि की interview personality development काते है personality test काते हैं पहले हम PILIMS की चर्चा करेंगे, PILIMS में दो पेपर होता है, पहला पेपर होता है GS का, दूसरा पेपर होता है CSET, CSET यानि कि Civil Services Appetute Test, पहला पेपर जो GS का होता है, उसमें 200 marks के questions होते हैं, यानि 100 questions पूछे जाते हैं, 100 questions, 200 marks, यानि कि एक questions का जो value है, वो 2 marks का होता है, second paper जो CSET है, उसमें 80 questions कूछा जाता है, और या भी 200 marks का होता है, लेकिन यहाँ पे एक questions का value है, marks है, वो 2.5 है, लेकिन आपको साथ में यहीं पताना चाहता हूँ कि यहाँ निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे है, 1 3rd marks एक wrong answer करने पे आपके cut कर लिये जाएंगे, यानि कि फर्स्ट पेपर यदि एक questions कोई 2 marks मिलते हैं, तो यदि आप wrong answer करते हैं, तो 0.66 आपके cut हो जाएंगे marks, उसी तरीके से second paper जो C-set का है, उसमें यदि आपको wrong answer करते हैं, तो वहाँ पे 0.8, 33 marks जो है, वो cut होईंगे, यानि कि 1 3rd marks आपके cut होते हैं, but second paper जो C-set है, उसमें केवल आपको qualify करना होता है, पिलिम्स के result में उसका कोई ज्यादा महत्व नहीं है, जब तक आप qualify नहीं करेंगे C-set, आपके GS के answer seat है, उसको check नहीं किया जाता है, तो यह भी महत्पूर्ण है, बट उसमें केवल 33% ही आपको marks लाने होते हैं qualify करने के लिए, तो second paper के लिए आपकी रनीती ऐसी होनी चाहिए कि आप at least 40-45% marks लाएं ताकि 33% के आसपास रहने पर हो सकता है, कि आपका result जो है वो doubtful हो सकता है, संधिग्ध हो सकता है, तो पहले films की चर्चा करते हैं कि films में आपको क्या करना है, उसकी रनीती क्या होनी चाहिए, बुक लिस्ट क्या होता है, और किस तरह से आप से कुछे जाए किसी साल हो सकता है कि जादा से कुछे जाते हैं कि से करेंट से जाधा कोस्टन होता है कभी इन्भार्मेंट एंस सूकर्वलिम मथी तीन जो घटनाय होती है जो भारत को कहीं न कहीं प्रभावित करता हो उस तरह के करेंट एफिर्स के कोस्टन्स पूछे जाते हैं भारत में भी जो इनेशनल जो करेंट है उसमें आपको देखेंगे कि किसी तरह की सिस्टम में चेंजिंग या कुछ बड़ा सा ब्यापक कोई सबझेंट के साथ मिक्स करके भी पूछा जाता है इसलिए करेंट की अच्छे से करनी होगी यदि हम केंट रीक्स की बाट करें कि कहां से हैंड बुक आती है उससे आप अपनी तयारी कर सकते हैं करेंट एफिर्स के लिए इसके अलावा कहीं से भी आपको अलग से कोई मैगजीन लेने की जरुवत नहीं है हालाकि योजना और कुर्चेत्रा ये दो मैगजीन आप ले सकते हैं इसकी तयारी के लिए आपको सहयता और मदद मिलेगी सेकेंड जो सब्जेक्ट हे वहाज भारत का इतिहास भारतियस संस्कृति साथ में के लिए असको भी आपको देखना होगा तो हम अगर हिश्टी की बात करें तो हिश्टी मैं जैसा मैं पहले भी बाता रहा हूं कि आपको क्लास 6 से ले लेकर 12th class तक की NCRT की books आपको 2-3 वार read करनी होगी, पढ़नी होगी Especially 6 से लेके 10 class तक की books है, वो old edition की आपको लेनी है याद रखेंगे old edition की books आपको लेनी है क्योंकि उसमें old edition में बहुत अच्छे से दिया गया है उसी तरीके से आप 11th और 12th class में देखेंगे तो आड़ेस सर्मा की book, NCRT history में 11th class में आती है, 37 चंदरा की मिराइवल में आती है और modern Indian history के लिए विपिन चंदरा की NCRT की books आती है 11th, 12th class की books है 11th class में 2 और 12th class में modern Indian history ये बहुत important book है क्योंकि 6 से लेके 10 class तक जो परहेंगे उसी का repetition आपको मिलेगा 11th और 12th class की history के book में इसके लावे आपको नितिन संग्ञानिया की जो art and culture है Indian history की वो books आपको बहुत मदद करेगी क्योंकि यह बहुत ही सरल है इसको मैंने पढ़ा भी है तो आप इसको जरूर लेंगे तो history के लिए NCRT की books नितिन संग्ञानिया की art and culture और फेड़ा मुम्मेंट के लिए विपिन चंद्रा के book बस इतनी सी books से आपकी films की पूरी की पूरी तैयारी जो है वह history में हो जाती है इसके लिए अलग से आपको दूसरे books लेने की कोई जरूरत नहीं है अब चलते हम films के तीसरे subject तरफ तो तीसरे subject में geography की चर्चा करते हैं जोगरफी में आपको वर्ल्ड जोगरफी और इंडिया की जोग जोगरफी है यह भारत का भुगोल और विस्व का भुगोल दोनों ही से question पूछा जाते हैं और दोनों के physical, social और economic तीनों ही जो आस्पेक्ट हैं तीनो सब्सक्राइब करने की जरूरत है अब हम देखेंगे कि इसके लिए कौन-कौन सी बुक लिस्ट होनी चाहिए तो क्लास छे से लेके 12th क्लास तक की जो NCRT के books है उसको आपको पढ़ने की जरूरत है और उसके साथ ही आप Oxford Student Atlas को आप पढ़ेंगे वैसे मादि सुसन की physical geography भी है अगर आपके पास समय हो तो आप उसको पढ़ सकते हैं एक बुक मैं अलग से रेकमेंट कर सकता हूं और रिचार्ड की इंगलिस में जो रिचार्ड की physical geography आती है उसको आप इंगलिस मीडियम को जो student है उसको पढ़ेंगे तो geography की तयारे उनकी ह हो जाएगी जोग्राफी के लिए आपकी पूरी की पूरी यह भी रचना होगी आपके strategy होगी कि आप इतनी ही बुक्स पढ़ेंगे और जोग्राफी के लिए अलग से कैसे पढ़ना है इसके लिए मेरी जो YouTube चैनल पे अपलोड की गई वीडियो है उसको देखिए हिस्टी के लिए ही अपलोड की गई है वीडियो जी एस के लिए कौन सी बुक्स और किस तरह से पढ़नी है पूरे बुक्स के साथ मैंने डिटेल्स में बताये थे तो आप मेरे YouTube चैनल पे जाकर अब उसको देख सकते हैं तो वहां से भी आपको मदद मिलेगे अब हम चलते तो यह रही आपकी पॉलिटी के लिए पॉलिटी में आपको देखना है कि गवर्ण शिस्टम गवर्नेंस सहित कंस्चूशन अफ इंडिया इन सब को आपको पढ़ना होता है अब रही बात कि पॉलिटी में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने है तो मैंने पिछले भी वी व सबसे पहले आप देखेंगे fundamental rights, fundamental duty, डिर्क्रीफ पुस्टेट, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट, पार्दियामेंड, सुप्रीम कोट, अमेंड मेंड, पंचायती राज, कैग, अगर उसमें देखेंगे तो आपके पास टोटल जो है 60 से ज़्यादा चैप्टर है, पर परना आपको यहीं 12 चैप्टर है, जहां से questions आते हैं, और वहीं से आप result क्लियर कर सकते हैं, अब चलते हैं साइन्स की तरफ, साइन्स के लिए 9-10 कलास की NCRT की बुक्स एनफ है, उसी से आपके questions जितने मिलने हैं, मिल जाएंगे, साइन्स में, करेंट से भी science and technology से questions पूछे जाते हैं, साइन्स के बारे में आप निश्यत नहीं हो सकते हैं, कि कहां से question पूछा जाता है, लेकिन मैं एकिवल आपको hints करूँगा कि जो human body से संबंधित, जितनी भी चीजे होती है, चाहे वो vitamins, minerals हो, या फिर human body किस तरह से काम करती है, blood groups and blood circulation, सहित, lymph, जितने भी है, उसके बारे में आप details परेंगे, तो आपको वहाँ से help मिलेगा, और जो भी genetic engineering और तमाम तरह की जो नए सोध हुए हैं, उस पे आप focus करेंगे, वहाँ से question आपको science में मिलेंगे, वैसे यदि उससे आपको science का काम नहीं होता है, आपका background science नही book आती है, उससे आप films की तयारी कर सकते हैं, और वहाँ से आपको films की पूरी तयारी करनी चाहिए, अब बात आती है economics की, economics के बारे में मैं बोलूँगा कि traditionally question बहुत कम पूछा जाता है, देखा जातो 15-20% ही questions होते हैं, तो इसके लिए जरूरी है कि आपको current को भी देखना प जो मार्च में आ जाती है, वो magazines है, भासरकार की वो, यहां से अगर आप करेंगे तो निश्यत रूप से आपके जो economics की तयारी है, वो हो जाती है, और economics के लिए आपको 9th class की NCRT और 11th class की NCRT, यह दो NCRT, पलस रमेज सिंग की books परनी है, जहां से आपको RVI सहित, जो stock exchange है, जानी की share, बजार, demand and supply, inflation, export, import, agriculture, industry, यह सारे 5-6 chapter है, जहां से questions ही पूछे जाते हैं, तो आप focus करें के बल इसी chapter पे तो आपको मदद मिलेगी, और यहां से आप अपनी तयारी को पूरा कर सकते हैं, economics में, और economics में जो मैंने बताया है, इस books के अलावे आपको कोई भी books नही लेनी है, लेकिन जो लोग हिंदी मेडियम के हैं, तो हिंडी मेडियम के लिए लाले लाल के books आती है, रमेस सिंग की जगव, आप उसे भी अपनी त्यारी कर सकते हैं, Environment Technology के लिए मैं हमीशा बोलता रहा हूं कि संकर आइस की जो बुक है वह सफिसेंट है Environment Technology से ज्यादा question पूछे जाते हैं इसलिए France आपको 3, 4, 5 बार तक उसको अधिक सधिक reading करनी होगी ताकि आपको उसका concept भी मिले और current से जूड़े हुए जितने भी chapter है उसको ज़्यादा focus करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको वहां से questions बनेंगे और आप उसको बना पाएंगे आपके questions जो है बहुत तेजी के साथ आ रहे हैं इसके अलावे जो भी आपके questions वगरा हैं आप मुझे बता सकते हैं यह पूड़ा का पूड़ा जो है साथ subject हैं यह साथ subject से आपके GS के first paper यानि की plims की पूरी तयारी हो जाती है और plims को clear करने का जो तरीका हो सकता है वो हम आप आपको बताएंगे जैसे अगर आपका science background नहीं है तो आप science को पूरी तरह ignore करके चल सकते हैं आप history, geography, environmental ecology, quality and economics अगर यह 5 करते हैं तो आपको 100 questions में से at least 80-85 questions मिल जाएंगे तो 115-120 के लिए 60 questions से ही आपको सही करना पड़ता है तो आप science को ignore कर सकते हैं जिनका science है तो अगर उनको लगता है कि history को छोड़ा जा सकता है history छोड़ सकते हैं क्योंकि history से 15 questions तक आते हैं बट पॉलिटी ऐसा है जिसमें कभी कम होता है कभी जादा होता है पॉलिटी बहुत इजी भी है उसको समझना बहुत आसान होता है ताप वहां पॉलिटी की त्यारी कर सकते हैं अब पॉलिटी के साथ आप दूसरी सब्जेक्ट की चर्चा करें तो दो ऐसे subject हैं जिसको कि जो है 20 25 30 35 तक क्वेश्चन जो है केवल और केवल पूछा गया है यह दो अगर पेपर को पकरते हैं तो आपके मिनमम फुटी कोस्टन की गरंटी होती है तो इन्वार्मेंट इंक जोग्रफिक को अच्छे से करिए हिस्टी को आप मोडर्न हिस्टी पे ज्यादा फोकस कर सक में सकते हैं यह को सकते हैं टमिले से पूरी कर सकते हैं लिए मूमेंट से मैक्सम कोश्चन होते हैं तो बीपीम चंटरा के सब्सक्राइब आप वह से देखना परेगा और वहां से आपको करना परेगा। ऐधा कि अब सब्सक्स बताई है उसके форм'S अलावे करेंगे तो आपको ज़्यादा आप आंसर कर पाएंगे अभी जो समय है जो लोग एक्जाम देने जा रहे हैं इस साल अभी पता नहीं है कि कब आपका एक्जाम होगा डेट कई वार आएंगे पस्पोंड होंगे लेकिन एक्जाम की जो संभावना है वो आप यह मान के चलिए कि मई एंड हो गया है जून आना है तो आपके एक्जाम की संभावना जो है वो जुलाई अगस्त में ही बनती है और जब तभी पूछा जाएगा जब जब यह एक्जाम तभी अनांस होगा जब सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा सोसल डिस्टेंसिंग में आप देख रहे हैं उसको आप डाउन करें उसी पेस्ट में अगर अपनी तयारी को रखेंगे तो आप बिल्कुल क्लियर कर सकते हैं कि अगर हम बात करें कि चलिए ठीक है प्लिम्स के लिए आप सीसेट की बात कर लेते हैं क्योंकि सीसेट को भी क्लियर करना जोड़ी है अधर वाइज आप कित को सब्सक्राइब करें तो यहीं मेरे ख्याद से रहना चाहिए तो उसके हिसाब सही आपने जो डेली रूटीन से उसको अभी से अपर तयार करिए यहीं डेली रूटीन बहुत महत्पुन होता है अगर आपका अच्छा होगा तो वह आपके एकजाम में कहीं भी एक दो संभावना उसको नहीं घटने देती है तो आप डेली रूटीन को भी फॉलो अच्छे से करिएंगे चलते हैं सी से की तरफ और सी से को देखते हैं कि उसमें क्या-क्या पूछा जाता है तो सी से में कंप्रेहेंशन डिसीजन मेकिंग नंबर्स कि डेटा एनलाइस कि मेंटल एब ढूलीटी कार ये सब चैप्टार हें जहां से कोछे जाते हैं भर वाल नन भर बूट हो पूछा जाते हैं चार्ट पूछा जाता है तो यह अगर प्रिवियस से बेंट यह के सो देखेंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगे कहां-कहां से पूछा जाता है और मैं बता रहा हूं इतने ही जगों से पूछे जाते हैं कि कि हालाकि यह कहा जाता है कि टेवल चार्ट में अबर्स नुमेरिकल के होते हैं अभी जो पूछे जा रहा है वह तेन पूछे जाते हैं तो आप इसकी तयारी अभी से सुरू कर दीजिए और जो कौछे गए हैं विल्कुल उसी चैप्टर को लीख लीजिए कहां-कहां से को पूछा जाएगा आगे भी आरे सखरवाल की बुक आपको लेनी होगी भरवल नवर्वल लेजनिंग के लिए मैथ के लिए आप उसी को पढ़िए और कंप्रिहेंसल के लिए आपको टीमेच जो की सी सेट मैनुवल के नाम से है तो टीमेच टार्टा मेंगरे हैस की बुक ल उनकी सब्सेरि समस्चा होती है कि वह मैथ में पर और कम जोर होते हैं इन झाव्ला कमस्री बनाया गया था सेट दोने मिला के मैट वाले जो होते थे वो 200 मार्क्स में से 190 वहीं से ले आते थे और इधार जी एस में उनका 35 ही नंबर या 40 नंबर या बीस कोस्चन भी 100 में से बनाते थे तो उनका रिजल्ट हो जाता था जब कि जो आर्ट्स वेक्गराउंट हुमन हुमनीटी के तरफ से जो है जो जिन् में डिसाइड हुआ कि नहीं अब सी से जो है वो केमल कमपाश्री होगा तब जाकर फिर से रिजल्ट जो है वह होना शुरू हुआ जो आर्ट्स बेक्ग्राउंड के हैं तो फिर भी अभी सी सेट को इतना टुफ किया गया है तो आपको बड़ा क्यारफुल दाना पड़ेगा बहुत कियारफुली आपको त्यारी करनी होला देवाईज मेरे फ्रेंड से जो कि सी सेट में हमेशा नहीं कलियर कर पातें हैं और फिर उनका पि नहीं याता है कि मैं बात करोंगा मेंस का toys मींस की सभर से इंगलिस इस तरह से टक होगए है कि इंगलिस इंगलिस लिए सफकन्य भी सीख्राइरी करनी यहेक्ट और आध सब्सक्रीा आपके सी सेट की जो समस्या है उसका आपका निदान हो जाएगा तो इस तरह से आप पूरी तरह से सी सेट की तैयारी कर सकते हैं और आरे सगरवाल की बूक आपको help करेगी उसमें मैथ में भी और नन भरवल और भरवल लेजनिंग तो फ्रेंड्स आपके पिलिम्स की तयारी इस तरह से थी और पिलिम्स में आप जैसा में ने बताया कि फिलिम्स आपको 33 परसेंट रहती हैं सेट में आपको केवाल लाना है और इसके लिए 28 परसमेंगे अपको सही करना है असी में बट नीगैटिव नहीं होना चाहिए कट को करना चाहिए तो जलूड़ी है कि आप एट लिस्ट अपकितना कोस्टन को शॉट करेंगे तो जी एस के लिए कम से कम सो मैंसे सब्सक्राइब करें तब जाके आपके जो है निगेटिव जब घटाएंगे तो 60 के आसपास रूखेगा सब्सक्राइब करें तो आप इसी साफ से अपनी तयारी को गती दे सकते हैं तो दोस्तों अब यह रही पीटी की बात और यह रही पीटी की आपकी स्टेटिजी क्या होगी अब चलते हैं मुख परिक्षा के तरफ यानि मेंस की तरफ मेंस परिक्षा के लिए नहièmeसा आपको मैं बताता हूं कि सबसे पहले दो लैंग्वेज के फेपर होतें हैं जो 300 मार्क को होते हैं इस फेपर पहला फेपर होता है कि कोई भी इंडियन language जो हिंधी मेडियम के हैं रखते हैं या फिर जो जिन्नोंने मैठली रखा है जिननों आपको पिलिबू रखा है तो जितने बिरवी अनुसची में जितने भी दिगई है le celebris कोई भी lg Knight होता हैं आए एंग्रीस जिसको भी आपको क्लियर करना होता ऑफ Amen पलस 300 2 Language के पर जिसमें 25% मार्क है। कि आपको लाने होंगे तब आप आप मेंस के बाकी जो पेपर से वह चेक किया जाएंगे तो यहां भी जरूरी हो जाता है कि आपके जो लेंग्वेज पेपर से हिंदी या दुश्रा कोई भी एंड इंग्लिस इसको क्लियर करना परेगा बट है बहुत अगर देखेंगे दोनों लेंग्वेज के पेपर से हैं उसी तरीके से कंप्रेहंसन शिक्स्टी मार्क्स के आते ह। प्रेसिज राइटिंग 60 मार्क्स के आते हैं, तो कुल मिला के 220 मार्क्स तीन ही से आपको cover हो जाता है, एक तरफ से एसे से, दूसरा प्रेसी राइटिंग, तिसरा comprehension, यहां से 220 मार्क्स के लियर, बाकी जो है 20 मार्क्स के इंगलिस से हिंदी और फिर 20 मार्क्स इंगलिस से हिंदी हिंदी से इंगलिस यानि कि just translation translation से पूछे जाते हैं 40 MB के बाद बाकी जो बचे छे हैं 40 उसमें पूछे जाते हैं केवल período केवल ग्रामर यानि की ब्याकरन कुछा जाता है तो ब्याकरन की कोस्टन जो है आप वहां से किलियर करते हैं यह रहा आपको दोनों लेंगेज पर के सिलेवस इसको पढ़ने के लिए जो भी आपने तेंथ बोर्ड में जो भी बोर्ड से आप हैं उसी बुक्स को देखेंगे आपको हो जाता है प्रेजाइव पता है करना होता है एक आपको इसमें लिए हंग्लिस Dragsten के लिए बहुत लिए महाउनुय है आप और बीजी ही है कि संग्या सर्वनाम कि अनेक सब्दुक लेक सब एंड फ्रेजेज लोकुक्तियां मुहावरे यहीं सब पुछा जाता है आपके पर देख लिजेगा सिलेवास आपको कहीं भटकने के जोड़त नहीं है बहुत होता है जिससे आपका मेरिट बनने वाला है उस भी बात करते हैं रिख फरीक्षा लिए तो चार आपके जी एच्ट के पेपर होते हैं हर पेपर होते हैं 250 मौक्स की हैं चार जीयेश के पेपर 250 यानि की टोटल हुए 12 मौक्स अएक होता है ऑप्स नल पिपर या ने कि आपके बैकल पीक भी से जो भी आप रखते है kitchen geography पॉलेटी science physics में भी कुछ भी रखते हैं उसे तो उसके दो पेपर एक फेपर 250 मार्क्स के यानि कि 500 मार्क्स के optional पेपर 1000 मार्क्स के GS यानि कि 1500 और essay के पेपर होते हैं 250 मार्क्स के अलग से यानि कि 1750 पे आपका result होता है सिलेवस के हिसाब से आगे बढ़ते हैं कि आपको GS में कहां से क्या क्या पूछा जाता है उसके हिसाब से हम अगर बढ़ते हैं तो फ़स्ट पेपर जो है जिसमें कि आपको हिस्टी पूछा जाता है जोग्राफी पूछा जाता है और सोसाइटी से संबनित क्वेश्चन पू आपको हेल्फ करेगा अगर आपको अलग से कोई बुक चाहिए तो इसके लिए या फिर एस फेक्टरम की गाइड आप ले सकते हैं तो यह आपका पूरा का पूरा जो है यहां से आपका क्लियर होता है सेकेंड पेपर की अगर हम बात करते हैं जिसमें की पॉलिटी पूछा ज अगरे आता है अगया एंट्रेशनल यह यानि की आई आर पूछा जाता है और सोसल जस्टिस से पूछा जाता है सेकेंड फेपर में फिर से वही लक्षमी कान तापको पिजयें बक्षी की बुक कर देखनी होगी एलेवेंध कि आज मेंट कि अपकि गवर्डेंस दिया गया है वहां से आपको मिलेगा और फिर आप देखेंगे सोसल जस्टिस के लिए नर्मली जो नोट्स दिया जाता है आप उससे अपनी तैयारी को पूरा कर सकते हैं आपने तैयारी में पॉलिटी उच किया था बस उसी को देखना है राइट के लिए अलग से नोट्स किसी कोचिंग संस्थान से अगर मिलता है बाजी राव रभी क्या तो उससे आप कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे ज़दिकार्स हैं उसके लिए अलग से आपको पढ़ने की सब्सक्राइब नहीं है वह आपको बने बनाए मैटेरियल से मिलेंगे वहां से आप अपनी तैयारी को कंटिनीव कर सकते हैं यदि हम ठाट वेपर की बात करें जीएस के ठाट पर की तो उसमें एकनॉमिक उछा आता है एकनॉमिय डेवलपमेंट तो फिर से जो है आपको मै की डेवलपमेंट है वह थार्ड पेपर की आपकी तैयारी होती है और करेंट के आपको खास फोकस रखना है इंडियान एक्सप्रेस दा हिंदू निश्वेपर पर परहेंगे तो आपकी करेंट में जो चैंजिंग हो रही है वहां से आपके कोस्टन्स बनना शुरू हो जात है लिए इसमें बेंट करना होता है तो इससे इनवार्मेंट एकलोजी का इसमेंट का पूछा जाता है क्योंकि अभी करोना आई है डिजास्ट्र मैंजमेंट और यूंच्च बड़ा हो चुका है ऐसे में इस से कुस्चन जो है बहुत इंक्पोर्टन है कर लेंगे और वहां से परहेंगे तो थर्ट पेपर की पूरी तयारी आपकी हो जाती है अब चलते हैं फोर्थ पेपर की तरह बहुत इंट्रेस्टिंग पेपर है जिसमें के यह ठीक्स इंटेग्रेटी एप्टिक्यूट सुभा राओ की किताब एक मात्र किताब है जिससे आ माक्स भी आते हैं दोनों चीज इसके सांथ जुरा हुआ है तो यह पूरा का पूरा सत्रा सो पचास का पूरा सिलेवास है जिसमें कि एससे में दो एससे लिखना होता है और इसे के लिए आप जो नुज पेपर पढ़ते हैं उसके निज पेपर का जो एडिटोरियल है वह को महतपूर्ण है उससे आप देखिएगा और स्पेक्ट्रम गाइड का जो एससे है उससे आप त्यारी करेंगे तो आपको आइडिया मिलेगा और इससे में भी 250 में 200 मार्क्स तब आते रहें इसलिए इससे कि को भी अग्नोर नहीं कर सकते बहुत अच्छी त्यारी राइटि सब्सक्राइब कर सकते हैं और आपको कुस्टन मिलेगा क्योंकि हम लोग जब एक्जाम देते थे तो हमेशा मुझे इसी तरह से हमेशा मैं चैप्टर डिसाइड करके जाता था मुझे मिलता था और मैं उसी को लिखता था तो आप ऐसे की तयारी भी इजली कर सकते हैं यह सारे सत्रसों का फोटाल स्लेवस है और यह पूरी रननीती आपको जो मैंने बताया है उसके इसाब से करने हैं मेंस को क्लियर करने के लिए आपको मेंस में डाइग्राम मैप का परियोग करना पड़ेगा तूद पॉइंट प्रेण प्रेण करके लिखना प्रेगा संच्छिप संचिप्तर रूप में लिखना प्रेगा पाइंट वडू पॉइंट लिखना परेगा कहीं से भी आप इंट्रोडशन दे debate कर बड़ाबरा नहीं कर सकते हैं जरूरी होती है पहरकी प्रैक्टिस होती है इलेकि अगर किया कि आप सफल होंगे और जबुकृषा चाहर करते हैं कैसा कि इंटर को कि हादी होता है 275 Max ओर नीन Kenneth's का मार्स और 272 रंटरु के मार्स को मिला कर फाइनल आब कि तो कहीं न कहीं इंटर्भीयो ज़रयाvit आजि जज़र Max दे सकता है वह इंटरुर। मैंस का जो करते हैं और नीचे से हो या कहीं होते हैं तो इंटर्व्यू को भी आप देखेंगे लास्ट आपका दरवाजा है जिसको कि तोड़ना होता है किलियर करना होता है तो इंटर्व्यू के लिए भी कुछ चीजों को ध्यान देने की जरूरत है 275 मार्क समय से 230 तक 250 तक नमबर आप ला सकते हैं इसको लाने का तरगेट आपको आए इंटर्व्यू में इसके लिए कई चीजों को ध्यान रखना होगा पहला तो आपके जो घर्जुवेशन में सब्जेक्ट रहें उसकी पकर और रखा है उसकी जनकारी होबी जैसकी जनकारी आपके नाम का मिनिंग क्या है फादर्स के ज इतना आप अच्छे से प्रजेंट करते हैं क्योंकी पर रोखी करने पर ही मार्क्स मिलते हैं अब्जेक्टीव कोई वह कुछ दिक्कत नहीं होती है नंबर नहीं कठता है नंबर वहीं से मिलता है जब एक कोस्षण का जवाब भी बहुत इंप्रेशिव ठंग से रखेंगे भी आप संस्थान कारेंगे वह सब से अच्छा है संकल्प दिल्ली की संस्ता है जहां से में इंटर्वियो की त्यारी किया था सबसे बेटर है م 소50 अपने फेंट करेंगे तो बेटर है आप पार्ट में उसका आंसर वगरत त्यार करें इंटर्व्यू के लिए अपना आई-टो-आई-कॉंटेक्ट बनाएं आई-टो-आई-कॉंटेक्ट में अगर दिक्कत होती है तो आप नोज पे देखिए जिनको भी आप आंसर कर रहे हैं बोर्ड में जनरली 6-7 मेंबर्स होते है मिल्मन फाइब तो होते ही हैं बट उसमें आपको ध्यान रखना है कि कोई लेडी मेंबर्स हैं तो उनको सबसे पहले गुड मॉर्निंग या नमस्कार जो भी आप संबोधन करना चाहते हैं उनको सबसे पहले करें भले ही उस इंटर्व्यू को चेर करने वाले मेल मेंबर हो अधरवाई अगर मेल सभी हैं तो जो बीच में बैठे संटर में होते हैं वो उनको सबसे पहले आपको नमस्कार करना है बाकी को एक साथ आप कर सकते हैं इंटर्व्यू के लिए अलग से हम आपको वीडियो अपलोड करेंगे आप फिल लाइव होकर आपको इंटर्व्यू कि आप में बिल्कुल समझ गया होंगे कि का सिलेवस क्या है और उसी के हिसाब से हमने पूरी सिलेवस आपको बताई है और बुक लिस्ट बताई है कि कौन-कौन से बुक्स परनी है इसके अलावे भी अगर आपको लगता है तो आप कोस्टन पूछ सकते हैं कि आपके बहुत तेजी के साथ आ रहे हैं सभी कोस्टन जो भी है वो सभी को सब्सक्राइब कर लिया है और आज का थोड़ा स्यूल है क्योंकि यूट्यूब के बाद मैं यूटूब अपने यूटूब चैनल पे लाइव होने जा रहा हूं तो वहां भी मैं इसी चैप्ट तो आप वहां पर यूटूब लाइब को जाओंगा पांच नेट के बाद तो आप वहां पे अपने को सकते हैं और जो भी कोस्टन सा रहे हैं वह मैं श्री असली उसको देख रहा हूं और उसको मैं पूरा करूंगा और वहां भी मैं आपको बताऊंगा सो कल तक के लिए किर्प्या मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे और आपकी तैयारी चलती रहे